दोस्तों welcome back to our channel Amarjeet tutorial. आज हम स्टार्ट करने वाले क्लास 10th geometry का चैप्टर नंबर 2 pythagoras theorem का लेक्चर नंबर 2। अगर आपने लेक्चर नंबर 1 नहीं देखा है तो इसको जाके देख सकते हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ प्रॉपर्टी बताता हूँ जो कि आपको क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में काम आएगी। तो अगर आपने सुना ही होगा 45, 45, 90 डिग्री का ट्रायंगल, तो इसके बारे में कुछ जानते हैं। मान लीजिए कोई ट्रायंगल है ए बी सी, ये 45, 45, तो जो साइड 45 के अपोजिट होती है इसकी कुछ प्रॉपर्टी होती है। तो ये 45 का अपोजिट साइड है ए बी, ए बी होगा वो one upon root two into hypotenuse, hypotenuse है यहाँ ए सी, इसकी वैल्यू ये होगी, इसको मान लो इक्वेशन 1। और देखिए यहाँ 45 के अपोजिट बी सी भी है, तो बी सी की वैल्यू भी हो जाएगी one upon root two into hypotenuse A C, ये 2। तो देखिए यहाँ आर एच एस दोनों का सेम है, तो ये दोनों भी इक्वल हो जाएंगे, मतलब कि ए बी इक्वल होगा बी सी के, ये आपस में इक्वल हो जाएंगे one upon root two into A C के। तो इसी प्रॉपर्टी का यूज होने वाला है इस क्वेश्चन में। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं कंप्लीट। तो चलिए करते हैं सोल्व क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को। तो जैसे कि यहाँ दिया है ए बी इक्वल है बी सी के, तो यहाँ बॉक्स दिया है, इसको फिल करना है। तो ये तो अपने को पहले से गिवन दिया है, तो यहाँ लिख देंगे गिवन। फिर पूछा है एंगल बी ए सी, तो एंगल बी ए सी ये अगर 90 है और ये दोनों साइड इक्वल है तो ये पक्का 45 होगा और ये भी 45 होगा। तो हम, हम लोग से पूछा है बी ए सी की वैल्यू, तो ये हो जाएगी 45 डिग्री। फिर देखिए ए बी इक्वल है बी सी के, तो मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी, इसके हिसाब से ए बी इक्वल है बी सी के और ये इक्वल हो जाएगा root one upon root two into hypotenuse, यहाँ हाइपोटेनस है ए सी। फिर यहाँ भी यही आएगा वन अपन रूट टू से one upon root two cancel, answer आ गया 2। तो चलिए अब देखते हैं question number 6। Question number 6 क्या बोल रहा है, find the side and perimeter of a square whose diagonal is 10 centimetre. तो एक स्क्वायर है, मान लो ए बी सी नाम का कोई स्क्वायर है, उसका डायगोनल की लेंथ दी है 10 सेंटीमीटर। अपने को निकालना है पेरीमीटर और स्क्वायर का साइड। तो अपने को पता है डायगोनल का फॉर्मूला, यहाँ लिखते हैं सॉल्यूशन। We know that, हम जानते हैं कि डायगोनल क्या होता है, डायगोनल ऑफ स्क्वायर।
इक्वल होता है रूट टू इंटू साइड के। हम लोग को यहाँ साइड निकालना है, डायगोनल की वैल्यू दी है, तो डायगोनल की वैल्यू कितनी दी है, टेन सेंटीमीटर, यहाँ टेन आ जाएगा रूट टू इंटू साइड। अपने को साइड की वैल्यू चाहिए तो ये रूट टू यहाँ मल्टीप्लाई में यहाँ जाके डिवाइड करेगा। टेन को कैसे लिख सकते हैं, टू इंटू फाइव, और ये टू और टू को कैसे लिख सकते हैं, root two into root two, root two root two क्या हो जाएगा टू, तो यही है टू और यहाँ आ जाएगा फाइव जैसे वैसे ही, और नीचे रूट टू है ही, ये आ जाएगा साइड की वैल्यू। तो यहाँ से रूट टू और रूट टू कैंसिल हो गया तो बचा फाइव रूट टू, और ये इक्वल है साइड के, तो साइड की वैल्यू आ गई फाइव रूट टू। अब पेरीमीटर पूछा है और स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होता है, four into side, four into side की वैल्यू क्या है फाइव रूट टू, तो इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर फाइव या ट्वेंटी रूट टू सेंटीमीटर। ये इसका पेरीमीटर है, ये इसका साइड। चलिए अब देखते हैं question number seven. Question number seven क्या बोल रहा है, in figure angle D F E ninety degree दिया है, मतलब ये वाला एंगल नाइन्टी डिग्री है, और एफ जी परपेंडिकुलर है ए बी पे, और अपने को जी डी की वैल्यू दी है और एफ जी की वैल्यू दी है। अपने को फाइंड करना है ई जी की वैल्यू, एफ डी की वैल्यू एंड ई एफ की वैल्यू। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें लगने वाला है थ्योरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन, जो कि मैंने लेक्चर नंबर वन में बताया है। अगर आपने वो लेक्चर नंबर वन नहीं देखा तो जाके इसमें इसको देखिएगा, उसमें पूरा बेसिक है। तो यहाँ मैं ये नहीं बताऊँ थ्योरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है, बस इसे इसको सोल्व कराता हूँ तो भी आपको थोड़ा पता चल ही जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखिए आज ज्योमेट्रिक मीन कैसे लगेगा। तो एक ट्रायंगल है, नाम है इसका ई डी एफ, नाइन्टी डिग्री है एफ पे, और वहाँ से परपेंडिकुलर खींचा गया है हाइपोटेनस पे। तो यहाँ से एक थ्योरम आता है जिसको बोलते हैं थ्योरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन। तो इससे क्या हो जाएगा, जो एफ डी एफ जी का स्क्वायर होगा, यहाँ लिखते हैं by theorem of geometric mean, F G का स्क्वायर होगा वो इक्वल हो जाएगा डी जी इंटू जी के, जी ई जी। एफ जी की वैल्यू दी है ट्वेल्व, तो आ जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर। जी डी की वैल्यू दी है एट, अपने को ई जी की वैल्यू निकालनी है, ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा वन फोर्टी फोर, यहाँ एट मल्टीप्लाई में यहाँ जाके डिवाइड, तो इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा 18। तो ई जी की वैल्यू आ गई 18। अब हम फाइंड करते हैं एफ डी की वैल्यू। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, अपनी आई थी ई जी की वैल्यू 18, यहाँ लिख देते हैं यूनिट्स, इसका काम आएगा अभी। तो चलिए अब देखते हैं एफ डी की वैल्यू कैसे निकलेगी। तो एफ डी, एफ डी कहाँ आ रही, इस साइड। तो देखिए ये ट्रायंगल है एफ जी डी, तो इसमें अपने को एफ जी की वैल्यू पता है और जी डी की वैल्यू पता है, तो ये वाली साइड निकल जाएगी क्योंकि ये 90 डिग्री, तो यहाँ हम लोग pythagoras theorem लगा सकते हैं। तो यहाँ लिखते हैं by Pythagoras theorem F D का स्क्वायर इक्वल हो जाएगा जी डी के स्क्वायर प्लस एफ जी के स्क्वायर के। एफ डी की वैल्यू अपने को निकालनी है, जी डी की वैल्यू दी है अपने को 8, तो आ जाएगा 8 का square plus F G, F G की वैल्यू दी है 12, यहाँ आ जाएगा 12 का स्क्वायर, तो ये जाएगा 64, ये आ जाएगा 144, तो ये आ जाएगा आपका 208। अभी लेंगे इसका square root, F D is equal to under root इतना। अब हम निकालते 208 का फैक्टर, तो इसका फैक्टर हो जाएगा 16 इंटू थर्टी, तो 16 का स्क्वायर रूट आ जाएगा फोर, फोर रूट थर्टीन, क्योंकि 13 का कोई फैक्टर नहीं है, इसकी वजह से इसका आंसर आएगा फोर रूट थर्टीन, यहाँ लिख देते हैं यूनिट्स। तो एफ डी की वैल्यू आ जाएगी फोर रूट थर्टीन। तो चलिए वैल्यू निकालते हैं ई एफ की। तो ई एफ कौन से ट्रायंगल में आ रहा है, ई एफ डी में, इसकी वैल्यू निकालनी है। इसका वैल्यू हम लोग को पता है, ये साइड की वैल्यू, ये दोनों को जोड़ेंगे तो ये साइड की वैल्यू आ जाएगी, और इस साइड की वैल्यू अभी हम लोग निकाले तो इस ट्रायंगल में ये 90 डिग्री, अगर यहाँ हम लोग pythagoras theorem लगाएंगे तो इस साइड की वैल्यू आ जाएगी। तो लगाते हैं आप Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, यहाँ क्या हो जाएगा, ई डी का स्क्वायर, ई डी का स्क्वायर इक्वल हो जाएगा डी एफ के स्क्वायर प्लस ई एफ के स्क्वायर के। देयरफॉर ई डी का स्क्वायर क्या होगा, ई डी क्या है 18 प्लस 8, ये दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा ई डी, तो 18 प्लस 8 आ जाएगा आपका 26, तो 26 का स्क्वायर इक्वल हो जाएगा डी एफ की वैल्यू अभी हम, हम लोगों ने निकाली थी, डी एफ की वैल्यू कितनी है four root thirteen, four root thirteen का स्क्वायर। ई एफ की वैल्यू अपने को निकालना है, 26 का स्क्वायर हो जाएगा ये, और इसका करते हैं 4 का स्क्वायर आ जाएगा 16, थर्ट-, रूट थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा 13, क्योंकि रूट से स्क्वायर कैंसिल, इसकी वैल्यू आ जाएगी 208, ये सी देयरफॉर यहाँ के माइनस हो जाएगा ई एफ का स्क्वायर। तो इसको माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा 468 is equal to E F का स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो आ जाएगा E F is equal to under root में 468। तो 468 का फैक्टर निकालेंगे तो ये हो जाएगा 36 इंटू थर्टीन, इसको लिख सकते हैं। 36 का स्क्वायर रूट आ जाएगा 6 और रूट में बचा 13, क्योंकि 13 का कोई फैक्टर नहीं है। तो यहाँ ई एफ की वैल्यू आ गई सिक्स रूट थर्टीन यूनिट्स। तो इसी के साथ हमने क्वेश्चन नंबर 7 भी कंप्लीट किया। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में क्या बोला है, find the diagonal of a rectangle whose length is 35 centimetre and breadth is 12 centimetre. तो मान लो कि एक रेक्टेंगल है ए बी सी डी, इसका लेंथ है 35 सेंटीमीटर और ब्रीथ दिया है 12 सेंटीमीटर। हम लोग को निकालना है डायगोनल का लेंथ, मतलब कि ए डी का कितना वैल्यू आएगा। तो यहाँ लिखते हैं सॉल्यूशन। आपको पता है कि रेक्टेंगल में जितने भी एंगल होते हैं सब 90 डिग्री होते हैं, ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90। तो अगर हम एक ट्रायंगल ले ए बी डी, यहाँ 90 डिग्री है, तो हम लोग इसमें Pythagoras theorem लगा सकते हैं, क्योंकि हम लोग ये साइड की वैल्यू दी है, ये साइड की वैल्यू दी है, तो ये साइड की वैल्यू आराम से निकल जाएगी। तो चलिए लेते हैं ट्रायंगल ए बी डी, तो लिखते हैं in triangle A B D angle B दिया है 90 डिग्री, तो लिखते हैं by Pythagoras theorem A D का स्क्वायर इक्वल होगा ए बी के स्क्वायर प्लस बी डी के स्क्वायर के। तो ए डी का स्क्वायर अपने को पता नहीं, ए बी, ए बी की वैल्यू दी है 35 का स्क्वायर हो जाएगा, बी डी की वैल्यू भी दी है 12, इसका स्क्वायर 35 का स्क्वायर हो जाएगा, ये 12 का हो जाएगा 144, ए डी स्क्वायर इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 369। दोनों साइड लेंगे स्क्वायर रूट, डायरेक्ट कर देते, यह आ जाएगा 369। तो इसकी वैल्यू आएगी 37 सेंटीमीटर। तो ए डी की वैल्यू आ गई 30 सेंटीमीटर और ये ए डी आपका क्या है डायगोनल है, तो इससे ए डी की वैल्यू निकल गई। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। आगे के जितने भी क्वेश्चन है उसको हम लोग लेक्चर नंबर थर्ड में करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।